मेरे परिवार जनों, हमारे देश के करोड़ों आदिवास्यों को कॉंग्रेस ने कभी नहीं पूछा। ये भाजपा है जिसने आदिवासी कल्यान के लिए अलग मंत्रालय बनाया। ये भाजपा है जिसने आदिवासी कल्यान का बजेट भी कई गुना बढ़ा दिया। आठ या दस बन उपज उस पर ही MSP मिला करती थी, भाजपा सरकार में अब करीब करीब 90 बन उपजों पर MSP मिला करती है आपका पशुधान सुरक्षीत रहे, इसके लिए भाजपा सरकार 15,000 करोड रुपिये से पशुओं का टिका करण का अभियान चला रहा है जैसे हमने कोवीड में लोगों को मुफ्त वैक्षिन दिया था ना, आपको वैक्षिन मिला था ना, मुफ्त में टिका लगा था ना, अब मोधी पशुगों के लिए भी मुफ्त टिका करण कर रहा है, हजारों करोड रुपे लगा रहा है आपको याद है ने, कि इसी गहलोत सरकार ने अपने दूसरे कारलाकार में वनक्षेत्र में मवेशी चराने पर, आपको याद होना चाहिए, भुलना मत मवेशी चराने पर, गास काटने पर, जुर्माने को पांसो से बढ़ा कर पचीस हजार कर दिया था याद है, ये तो बाद में जब भाजपा सरकार आई, तो उसने ये गहलोत के पापी निर्णों को खतम किया था और आपको बचा लिया था, भुलना मत कॉंग्रेस गरीब आदिवास्यों से पुराने जमाने के अंग्रेज जीसे दिमाग रखते थे न, वैसे ही जो हम अंग्रेज जीसे हिंदुस्तान के लोगों को गुलाम मानते थे न, आजाती के बाद भी कॉंग्रेस आदिवास्यों के साथ वैसा ही वेवार करती है सहट, सच्चे और वफादार मेरे आदिवासी भाई बेहनों के स्वाभिमान को कॉंग्रेस ने हमेशा चोट पहुचाई है हमें आदिवाती भाई बेहनों के उनके सम्मानों की सिक्षा और स्वास की चिंता है इसलिए नुंगरपूर में केंद्रिय सहायता से मेडिकल कॉलेज खोला गया है मांसवाडा में गोविन गुरु जन जातिये विश्वद्ध बिद्याले भाजपा सरकार ने प्रारंब किया प्रतापगड में महाडा प्रताप के नाम पर आंफ बटालियन के गटन के लिए भूमी का आवटन कर दिया गया है आदिवासिक खेतर के वर्तमान में चल रही रिक्तियों उसको भी सरकार बनते ही जल्द से जल्द भरी जाएगी मानगड धाम के विकास को पुरा करने के लिए भी भाजपा सरकार यहाँ पूरी शक्ति से काम करेगी जिस प्रकार पूरे देश में अपने तिर्सों का भाजपा सरकार काया कल्प कर रही है वैसे ही मानगड और बेशवार धाम का विकास होगा डुंगर, बरंडा और बांसिया चरपोटा जैसे हमारे आदिवासी नायकों को भी उचित सम्मान भाजपाई दे सकती है साथियों कॉंगरेस कभी अपने एक परिवार के आगे किसी को नहीं देखती जो कॉंगरेस के परिवार की और आँख उटा कर भी देख लेता है कॉंगरेस उसे निचा दिखाने के लिए कोई कसर बाके नहीं छोड़ती कॉंगरेस ने बाबा साब के साथ भी यहीं किया कॉंगरेस ने सरदार प्रटेल को भी इसी तरह अपमानित किया भाजपा ने बाबा साब अमबेड कर से जुड़े प्रमुक्स दिलों को पंच तिर्थ की रुपे विक्सित कराया है आप सभी के सयोग से आज गुजरात में केवडिया में एक्ता नगर में बिश्व की सबसे उंची सरदार बल्लब भाई प्रटेल की प्रतिमा और मैं तो आप नुंगरपुर के लोगों को कहूंगा कोई परिवार ऐसा नहीं होना चाहिए जो Statue of Unity न देखा हो सरदार प्रटेल का एक भव्यस मारग नहीं देखा है आप कहार कम बनाएए जाएए आप देखेंगे कैसा बड़ा सम्मान सरदार प्रटेल को हमने दिया है वे तो कोई भाज़पा के कार करता नहीं थे देखिन जो देश के लिए करते हैं अब उनके लिए जीते हैं हर रोज हजारों लोग Statue of Unity को देखने के लिए वहाँ जाते हैं लेकिन आज तक कॉंग्रेस का एक भी नेता Statue of Unity नहीं गया और यही कॉंग्रेस की सच्चा ही है और इसलिए यह कॉंग्रेस से बहुत साफ़दान रहना कॉंग्रेस ना दलीतों की है ना पीछडों की ना आदिवासियों की ना गरीब की कॉंग्रेस सिर्फ और सिरफ एक परिवार की गुलाम होकर रह गई है कल मैं जैपूर में रोड़ शो कर रहा था तो महां बड़े बड़े होलिंग लगे थे कॉंग्रेस के चुनाव के यहां के मुख्यमंत्री की तश्वीर थी लेकिन प्रदेश अध्यक्ष की तश्वीर नहीं थी उसमें कॉंग्रेस के एक एमपी की तश्वीर थी लेकिन कॉंग्रेस के अध्यक्ष जो दलीत है और चालीस पचास साल का संसद यह जीवन का अनुभव है कॉंग्रेस में सबसे सीनियर कुंबे मैंसे एक है उनकी फोटू नेजर नहीं आ रही है कॉंग्रेस में दलीतों के साथ क्या होता है या आप जैपूर में जाकर के मैंने तो कल देखा मैं तो चौक गया अरे भाई कम से कम इतने बड़े दलित नेता है खरगे जी उनकी एक फोटू लगा देते तो तुमारी नोकनी नहीं चली जाती लेकिन सिर्फ एक परिवार की भक्ती सिर्फ एक परिवार की भक्ती कुछ दिन पहले ही आदीवासी समाज के लिए P.M. जनजाती आदीवासी न्याए सामाजिक न्याए तो हमने बहुत सुना है मोदी ने उससे भी आगे बढ़कर के आदीवासी न्याए महा भ्यान आदिवासी समाज को न्याए मिले आदिवासी समाज में सव से आखरी है उनको न्याए मिले इसलिए पी-म जन जाती आदिव्यासी न्याए महा अभियान शुरू किया गया 24,000 करोड रुपे की योजना आदिवासी समाज का जीवन बदलने वाली है